क्या आपको उद्यम registration के फॉर्म में NIC code को सिलेक्ट करने में कोई समस्या आ रही है? तो इस video में आप जानेंगे कि कैसे आप सही NIC code को सिलेक्ट कर सकते हैं। नमस्ते रिटेलर्स, मैं हूं आमिर और आप देख रहे हैं bijnis फॉर रिटेलर्स। हमने अपनी पिछली वीडियोस में udyam certificate के बेनिफिट्स और उसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं ये बताया था, जिसका Link आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी video को देखते हुए हमें काफी ऐसे बहुत सारे कमेंट्स आए जिससे लोगों को NIC code को सिलेक्ट करने में समस्या आ रही है। तो आपको इस video में बहुत आसान तरीका हम बताने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं, हमने NIC code का कॉलम ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखा है। NIC code को सिलेक्ट करने में यहाँ पर आपको तीन कीवर्ड्स लिखने पड़ते हैं इस वाले कॉलम में। तो हमने एक पीडीएफ फाइल ओपन कर रखी है, इस पीडीएफ का Link हमने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, वहां से जाके आप इजीली चेक कर सकते हैं। इसी पीडीएफ से आपको आसानी से NIC code को सिलेक्ट करने में मदद मिलेगी। पीडीएफ में NIC code के डिवीजन, सेक्शन और ग्रुप्स भी मिल जाएंगे। हर किसी bijnis की अलग कैटेगरी होती है, उसी तरह से NIC code में भी सब कैटेगरी और उनकी सब कैटेगरी होती है, जो आपको इस NIC code के पीडीएफ में देखने को मिलेगी। NIC code के कॉलम को फिल करने से पहले आपको कुछ जरूरी बेसिक चीजें समझनी होंगी। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ मैन्युफैक्चरिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इसके अंदर आप देखेंगे 1 से लेकर 43 तक क्लासिफिकेशन कोड्स ऐड किए गए हैं। उसके बाद अगर हम सर्विस की बात करें 49 से लेकर 96 तक ऐड किए हैं और ट्रेडिंग में देखेंगे आप 45, 46, 47 तक ऐड किए हुए हैं। क्लासिफिकेशन Code हर कैटेगरी के लिए बना होता है। अब बात कर लेते हैं कॉमन bijnis की। मान लीजिए आप कोई bijnis चला रहे हैं और वो ट्रेडिंग का bijnis है और उसमें आप होलसेलर का काम करते हैं या फिर आप रिटेलर का काम करते हैं, तो बेसिकली वो आपको ट्रेडिंग वाली कैटेगरी लिस्ट में NIC code मिलने वाला है। अब आप सोच रहे होंगे इन तीनों ऑप्शन में से कौन सा सेलेक्ट करना है। सबसे पहले आपको ये पीडीएफ ओपन करना है। इसे आप मोबाइल में भी ओपन कर सकते हैं और इजीली सर्च कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप क्लोथिंग में डील करते हैं तो आपको क्लोथिंग लिखना है और यहाँ पर कई सारे कीवर्ड आ जाते हैं। आप देखेंगे ये नंबर 40 डिवीजन के अंदर है। थोड़ा और नीचे की ओर चलते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर होलसेल का काम आ चुका है। तो बस आपको थोड़ा सा ऊपर जाना है। डिवीजन नंबर 46 देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, डिवीजन नंबर 46 के अंदर आ चुका है ये। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, एग्जैक्टली यहाँ से कॉपी करना है। जैसे ही आप इसे कॉपी करेंगे और उसके बाद आपको कॉलम पे जाना है और इसे पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद ऑटोमेटिकली आपके सामने पूरी कैटेगरी की लिस्ट आ जाती है, वहां से आप इजिली इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मैनुअली करना चाहते हैं, इसको मैनुअली डालना चाहते हैं, तो बस आपको 46 डिवीजन नंबर यहाँ कॉपी करना है और नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद ये 4641 के अंदर ऐड ऑन हो रहा है। आपने देखा था जैसे पीछे 4641 के अंदर ऐड ऑन हो रहा था, तो बस ये 4641 आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। उसके बाद ये 5 डिजिट Code मांगेगा, बस आपको यहाँ सर्च करना है और में से आप कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हैं।
तो इस पीडीएफ के अंदर आपको सभी बिजनेस के Code मिलने वाले हैं। अगर आप मैन्युफैक्चर हैं फुटवेयर के या कोई भी बिजनेस आप चलाते हैं तो सभी NIC code इस लिस्ट में आपको इजीली मिल जाएंगे। तो ये बहुत आसान तरीका है आपको आपके बिजनेस के NIC code को सिलेक्ट करने में। अगर आप कोई भी गवर्नमेंट की साइट जाएंगे तो वहां पर आपसे कई सारे क्लासिफिकेशन Code, NIC code मांगता है। बेसिकली अगर आप udyam आधार अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको NIC code को सिलेक्ट करना जरूरी है। तो ये थे कुछ इजी स्टेप्स जिन्हें आप फॉलो करके अपने बिजनेस के लिए NIC code select कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी कोई समस्या आ रही है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए bijnis For Retailers को जरूर subscribe करें।